Hello everyone, this is me Nivedita Aggarwal and I welcome you all to my YouTube channel. Hope you all are doing well. तो आज हम करने जा रहे हैं class 10th का मैथ्स का चैप्टर नंबर 2 Polynomials. तो अपना आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक क्विक अनाउंसमेंट, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, क्योंकि जितने भी हमारे लेक्चर्स होते हैं उससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन और PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलती है। तो जल्दी से जल्दी उस चैनल को ज्वाइन करिए ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर पाएँ। ओके, सो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना topic polynomials. Okay, so polynomials होता क्या है? Polynomials जो वर्ड है आपका पॉलीनोमियल, पॉलीनोमियल जो वर्ड है आपका दो वर्ड से मिलकर बना है। फर्स्ट वर्ड आपका है पॉली और एक है आपका नोमियल। पॉली मतलब होता है मैनी, ओके, और नोमियल मतलब होता है टर्म्स। मतलब Polynomials को अगर हम सिंपल वर्डिंग में बोलें तो पॉलीनोमियल मतलब an expression composed of many terms, मतलब एक ऐसा एक्सप्रेशन जो कि बहुत सारे टर्म्स से मिलकर बना होता है और वो सारे टर्म्स जो हैं आपकी प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड से सेपरेटेड रहती हैं। ठीक है, तो अब हमें पहले समझना पड़ेगा कि टर्म्स का क्या मतलब होता है। पॉलीनोमियल तो हमें पता चल गया कि एक एक्सप्रेशन है जिसमें हम बहुत सारे टर्म्स को कंबाइन करके एक एक्सप्रेशन बनाते हैं, लेकिन टर्म्स का क्या मतलब होता है? तो सबसे पहले हम समझते हैं कि टर्म्स का मतलब क्या है। टर्म्स आपकी होती है combination of constants and variables, constant and variables separated by multiply sign. ठीक है, सिंपल अगर मैं वर्डिंग में बोलूं तो टर्म्स का मतलब क्या होता है? एक ऐसा कॉम्बिनेशन जो कि कांस्टेंट और वेरिएबल से मिलकर बना होता है। तो सबसे पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि अब ये कांस्टेंट क्या होते हैं और आपके ये वेरिएबल्स क्या होते हैं। ठीक है, कांस्टेंट क्या होते हैं? कांस्टेंट आपके होते हैं जितने भी हमारे पास नंबर्स होते हैं 1 2 3 4 5 6 7, जितने भी नंबर्स हमें पता है वो सब क्या होते हैं? कांस्टेंट। कांस्टेंट मतलब कुछ ऐसी चीज़ जिसकी वैल्यू कभी चेंज नहीं होती। जब जैसे हमारा 1 है, 1 अगर आप यहाँ पर इंडिया में बोलिए 1, या किसी और कंट्री में चले जाइए या किसी और स्टेट में चले जाइए, तो ये जो 1 की वैल्यू है ये कहीं चेंज नहीं होगी। तो जो चीज़ जिनकी वैल्यू सेम रहती है उनको हम बोलते हैं कांस्टेंट। वैल्यू क्या होती है आपकी? सेम। ठीक है, उनको हम बोलते हैं कांस्टेंट। और वेरिएबल्स क्या होते हैं? वेरिएबल्स वो हैं जिनकी वैल्यूज आपकी चेंज होती रहती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको सिंपल बोलूँ कि मेरे पास एक नंबर है 70x, okay, इसमें ये जो 70 है ये आपका कांस्टेंट है क्योंकि 70 की वैल्यू तो 70 रहेगी, इसकी वैल्यू नहीं चेंज होगी। लेकिन ये जो आपका x है ना, इसकी वैल्यू चेंज होगी। ये जो x है यहाँ पर इसकी वैल्यू कुछ और होगी। ठीक है, वही अगर मैं कोई और नंबर बोलती हूँ कि हमारे पास एक नंबर है x + 2, ठीक है, तो इसमें x की वैल्यू कुछ और होगी।
समझ आ गया? तो वेरिएबल्स क्या होते हैं? वेरिएबल्स हमारे अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो जिनकी वैल्यूज़ आपकी हर कंडीशन में चेंज होती रहती है। हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझेंगे इसको। तो सबसे पहले हमने समझ लिया कि कांस्टेंट क्या होते हैं, जिनकी वैल्यू सेम रहती है। वेरिएबल्स होते हैं जिनकी वैल्यू आपकी चेंज होती है। समझ गए? और उस इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो कि मल्टीप्लाई साइन से सेपरेटेड है उसको हम बोलते हैं टर्म। फॉर एग्जाम्पल एक हमारे पास नंबर है 6x, ठीक है। इसमें जो आपका 6 है ये आपका है कांस्टेंट और आपका ये जो x है ये आपका है वेरिएबल, ठीक। और ये जो 6 और x है ये आपस में क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। जब भी कभी ऐसा नंबर लिखा हो आपके पास 6x, तो ये जो बीच में साइन जो हमें नहीं दिख रहा है वो होता क्या एक्चुअल में? एक्चुअल में वो होता है मल्टीप्लाई, ठीक है। मतलब ये कैसा बना हुआ है, अगर मैं इसको थोड़ा ऐसे लिखूँ तो ये है 6 क्रॉस x, 6 into x, तो 6 और x जो है मल्टीप्लाई साइन से सेपरेटेड है। तो ये जो पूरा नंबर ये जो हमारा बना, ये हमारा नंबर क्या है, ये है टर्म, ये हमारा है टर्म। समझ गए? टर्म का मतलब क्या हुआ? टर्म मतलब हो गया एक combination of constants and variables separated by multiply sign, ठीक। तो ये हो गया टर्म। तो एक टर्म तो हम समझ गए, लेकिन अब ये पॉलिनोमियल क्या बोला था हमने? Polynomials हमने पढ़ा था कि एक्सप्रेशन ऑफ मैनी टर्म्स, मतलब बहुत सारी टर्म्स को मिलाकर हमारा बनता है Polynomials. एग्जाम्पल हमारे पास इसी नंबर को ले लेते हैं, एक ले लेते हैं हम 6x plus 9x square plus 2, ठीक है। ये हमारे पास ये एक टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, है ना। ये आपकी एक टर्म है जो कि आपकी कांस्टेंट और वेरिएबल्स से मिलकर बनी हुई है। ये भी एक टर्म है जो कि कांस्टेंट और वेरिएबल से मिलकर बनी है। और ये एक टर्म है, ये भी कांस्टेंट और वेरिएबल से मिलकर बनी है। अब यहाँ पे वेरिएबल क्या है, देखिए जिसके साथ आपके पास कोई भी वेरिएबल नहीं है उसको मैं ऐसे लिख सकती हूँ x raise to power 0, क्योंकि हमें पता है कि कोई भी नंबर उसके रेस टू पावर में अगर 0 है, anything raise to power 0 is equal to 1, तो x raise to power 0 equal to 1 होगा, तो 2 इंटू 1 तो 2 ही रहेगा। तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ आपको दिखाने के लिए कि ये भी एक टर्म है। हालांकि अगर आप सिर्फ 2 को एज it is ही रखोगे, अगर बिना किसी वेरिएबल के भी रखेंगे तब भी वो आपको एक टर्म ही कहलाएगी, ठीक है। तो पॉलिनोमियल, ये आपकी ये एक्सप्रेशन क्या बन रहा है, ये एक्सप्रेशन आपका बन रहा है पॉलिनोमियल। क्यों? क्योंकि बहुत सारी मैनी टर्म्स को मिलाकर एक एक्सप्रेशन बना है, तो इसको हम बोलेंगे पॉलिनोमियल। समझ गए दो चीज़? एक तो ये हमने पढ़ा कि पॉलिनोमियल क्या होता है, पॉलिनोमियल होता है एक्सप्रेशन ऑफ मैनी टर्म्स। अब टर्म्स क्या होती है? टर्म्स होती है हमारी combination of constant and variables separated by multiply sign.
तो हमारा कांस्टेंट क्या होता था, वो नंबर्स जिनकी वैल्यू सेम रहती है, और वेरिएबल्स क्या होते हैं, वो जिनकी वैल्यू चेंज होती है, उनको बोलते हैं हम वेरिएबल्स। तो टर्म की एग्जांपल मैंने आपको बता दी, जैसे ये 6x है, ठीक है, ये कांस्टेंट और वेरिएबल से मिलकर बना है और मल्टीप्लाई साइन बीच में है इसके, ठीक है, separated by multiply sign, term हो गया, ठीक है। तो पॉलिनोमियल क्या होता था, बहुत सारी टर्म्स एक साथ अगर आपने लिख दी है, और ये टर्म्स के बीच में साइन का भी ध्यान रखिए, जो बीच में साइन है ये क्या है, एडिशन का साइन है। तो जो दो टर्म्स हैं वो आपस में सेपरेटेड कैसे होती है, या तो एडिशन से या सब्ट्रैक्शन से, उसके अलावा नहीं। समझिए दोनों में फ़र्क क्या है। जैसे हमने यहाँ पे बोला था ना कि हमारी टर्म क्या होती है, टर्म होती है कांस्टेंट और वेरिएबल के बीच में एक मल्टीप्लाई साइन होता है। उसी तरह से जब बहुत सारी टर्म्स होती हैं उन टर्म्स को सेपरेट कौन करता है, कौन सा मैथमेटिकल ऑपरेशन सेपरेट करता है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन। समझ गए? क्योंकि अगर मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई साइन लगा लेती तो ये तो पूरी एक टर्म बन जाती। जैसे अगर मैं लिखूँ इसको 6x into 9x square, ठीक है, तो ये आपका मल्टीप्लाई करके 9 6 54 आ जाएगा और x into x square आपका x cube आ जाएगा। तो ये तो एक टर्म बन गई फिर से, ठीक है ना। तो ये दो टर्म्स थोड़ी ना हुई, ये तो एक ही टर्म बन गई, इसको तो मैं एक ही टर्म लिख सकती हूँ। इसलिए मल्टीप्लाई साइन या डिवाइड का साइन नहीं लगाएंगे, हम लगाएंगे एडिशन या सब्ट्रैक्शन, तभी तो दो अलग टर्म्स बनेंगी। तो समझ आया पॉलिनोमियल क्या होता है, बहुत सारी टर्म्स को एक साथ अगर आपने लिख लिया हुआ है तो वो आपका बन जाता है पॉलिनोमियल, ठीक। अब एक चीज़ हमें समझनी है इसमें कि ये जो x है, x के पावर यहाँ पे रेस टू पावर 1 है, यहाँ पे रेस टू पावर 2 है, यहाँ पे रेस टू पावर 0 है, तो ये पावर का क्या मतलब होता है? कांस्टेंट तो हम समझ गए, ये 6 9 2 कांस्टेंट आपके। वेरिएबल्स क्या है, ये x है, तीनों में x ही वेरिएबल है, लेकिन ये जो x के ऊपर जो लिखा गया है इसको बोलते हैं हम पावर, समझ गए। इसको मैं नेक्स्ट पेज पे लिखती हूँ अच्छे से। ओके, तो अगर हमारे पास एक नंबर है 6x, ठीक है, या एक नंबर है हमारा 9x square, ठीक, इसके जो आपका वेरिएबल है, वेरिएबल के ऊपर जो पावर है, वेरिएबल के रेस टू पावर जो है वो है 1। यहाँ पे आपकी इस केस में पावर क्या है 1, ठीक है, इस केस में पावर क्या है आपकी 2, ठीक। ये जो पावर होती है ना, इसका एक और नाम है, जैसे पावर है ना, पावर को हम बोलते हैं एक्सपोनेंट, पावर को हम एक्सपोनेंट भी कहते हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन में या कहीं भी आपको पावर ना लिख के एक्सपोनेंट वर्ड लिखा होगा तो कंफ्यूज मत होना, एक्सपोनेंट का मतलब भी पावर ही होता है, ठीक है। तो ये आपको समझ आ गया कि एक पॉलिनोमियल में बहुत सारी टर्म्स होती हैं और हर टर्म की अलग अलग पावर हो सकती है। अब दूसरी बात यह कि पॉलिनोमियल होने के लिए एक कंडीशन और इम्पॉर्टेंट है पावर से रिलेटेड है, कि जो आपका पॉलिनोमियल है ना, उसमें जो भी वेरिएबल है उसकी पावर हमेशा होल नंबर होनी चाहिए, ठीक है। मतलब जो आपका पॉलिनोमियल है उसमें वेरिएबल्स की जो पावर है, वेरिएबल की पावर जो है वो हमेशा क्या होनी चाहिए, होल नंबर होनी चाहिए, तभी वो पॉलिनोमियल कहलाएगा। अब होल नंबर क्या होते हैं, वो नंबर्स जो जीरो से स्टार्ट होते हैं। तो होल नंबर्स आपको पता ही है, 0 1 2 3 कुछ भी इनफाइनाइट तक सभी नंबर्स को हम बोलते हैं होल नंबर। स्टार्ट कहाँ से होते हैं, जीरो। तो मतलब ये कि पॉलिनोमियल क्या हुआ, वो एक्सप्रेशन जिसमें बहुत सारी टर्म्स हैं और वो सारी टर्म्स के जो वेरिएबल है उसकी पावर क्या होनी चाहिए, होल नंबर होनी चाहिए। अब मैं दो तीन एग्जाम्पल लेकर आपको डिस्टिंग्विश करके बताती हूँ कि कौन सा पॉलिनोमियल है कौन सा पॉलिनोमियल नहीं है। ठीक है, एक तो हमारी एग्जाम्पल होगी यही 6x plus 9x square. ठीक है, ये आपकी पॉलिनोमियल है। क्यों है पॉलिनोमियल? क्योंकि बहुत सारी टर्म्स को यूज़ करके हमने बनाया पॉलिनोमियल। चलो वो तो सब हम किसी भी टर्म को यूज़ करके बना सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखनी है कि आपका जो वेरिएबल है उसकी पावर क्या है। उसकी पावर 1 है, 2 है, तो क्या 1 और 2 क्या है, होल नंबर्स हैं, तो ये हमारा पॉलिनोमियल्स है। यहीं अगर मैं कोई नंबर लिख लेती हूँ 3x raise to power -1 plus 2x square, ठीक है, ये आपका पॉलिनोमियल है कि नहीं है? देखकर लग रहा है ना कि ये भी दो टर्म्स को मिलाकर बना और वो दोनों टर्म्स जो है आपस में एडिशन साइन से सेपरेटेड है, तो ये देखने में तो पॉलिनोमियल लग रहा है, लेकिन ये पॉलिनोमियल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपका जो वेरिएबल है उसकी पावर देखो यहाँ पे है -1, -1 आपका होल नंबर नहीं होता, क्या होता है, इंटीजर्स होता है, नेगेटिव इंटीजर होता है। तो यहाँ पर क्योंकि आपकी पावर जो है, पावर आपकी -1 है, इसीलिए ये होल नंबर नहीं है, ये पॉलिनोमियल नहीं है। ठीक है, ये जो आपका एक्सप्रेशन बना है ये पॉलिनोमियल नहीं है, याद रखना इसको। अच्छा, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, हमारे पास एक है x² plus 1 by x। बताइए ये आपका पॉलिनोमियल है कि नहीं है? देखने में ये भी पॉलिनोमियल लग रहा है क्योंकि ये दो टर्म्स से बना हुआ है। टर्म्स कैसे? ये भी आपका कांस्टेंट टू वेरिएबल है, कांस्टेंट वेरिएबल के साथ अगर कुछ नहीं दिख रहा तो क्या है, 1 है, तो हम कह सकते हैं ना कि कांस्टेंट इसका 1 है और वेरिएबल क्या है, x है, और x की पावर क्या है, 2 है। ठीक है, यहाँ पे आपका कांस्टेंट क्या है, 1 है और वेरिएबल क्या है, x है, लेकिन x की पावर देखो क्या है, डिनोमिनेटर में 1 है, लेकिन अगर ये हम न्यूमिनेटर में ले जाएं तो ये क्या बन जाएगा, x raise to power -1 बन जाएगा ना, समझते हो ना। 1 बाई एक्स है उसको मैं x raise to power -1 भी लिख सकती हूँ रेसिप्रोकल करके, तो इसकी पावर क्या -1 बन जाएगी, तो -1 तो भाई हमारा होल नंबर है नहीं, तो इसीलिए ये भी पॉलिनोमियल not a polynomial. समझ गए कि पॉलिनोमियल क्या होता है। अच्छा, एक और एग्जाम्पल, let suppose हमारे पास एक नंबर है 5x³ plus 2, बताइए ये पॉलिनोमियल है कि नहीं है? ये भी हमारा पॉलिनोमियल है। क्यों? ये मत कहना कि यहाँ पे आपका वेरिएबल नहीं है इसलिए ये पॉलिनोमियल नहीं है। वेरिएबल सब टर्म्स में होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर किसी टर्म में वेरिएबल है तो उसकी पावर होल नंबर होना ज़रूरी है। ठीक है, ये जो हमारे पास टर्म है इसका कांस्टेंट 5 है, वेरिएबल x है और वेरिएबल की पावर क्या है 3। तो ये हमारी एक टर्म है सेपरेटेड बाय हमारा एडिशन साइन, और दूसरी टर्म हमारी क्या है 2, 2 में हमारा कांस्टेंट है 2, ठीक है। वेरिएबल नहीं है कोई बात नहीं, नहीं है तो हम एज्यूम कर सकते हैं कि x raise to power 0 है, बट उसकी रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्योंकि मैंने बताया ना कि ज़रूरी नहीं कि आपकी हर टर्म्स में वेरिएबल होना ज़रूरी हो, लेकिन अगर वेरिएबल है तो उसकी पावर होल नंबर होना ज़रूरी है, समझ गए। तो इसीलिए ये आपका पॉलिनोमियल है। तो I hope आपको पता चल गया कि पॉलिनोमियल का मीनिंग क्या है। अगर आपको दो चार एक्सप्रेशंस दिए जाएंगे तो आप उसमें डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि कौन सा पॉलिनोमियल है कौन सा पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है। इतनी सी बात आपको पता चल गई। सेकंड थिंग मैंने आपको बताया कि जो वेरिएबल की पावर होती है, पावर का अनदर नेम एक्सपोनेंट भी होता है। तो अगर आपको कहीं एक्सपोनेंट वर्ड लिखा है तो वो भी आपकी क्या हो जाएगी पावर, ठीक। अच्छा, अब एक चीज़ आती है आपकी पॉलिनोमियल और इक्वेशन में डिफरेंस क्या होता है। देखिए एक होता है हमारे पास पॉलिनोमियल, ठीक है, एक हमारे पास होता है इक्वेशन। दोनों में डिफरेंस क्या है पॉलिनोमियल और इक्वेशन में? देखिए पॉलिनोमियल मतलब जितना भी मैंने अभी बताया कि एक्सप्रेशन जिसमें बहुत सारी टर्म्स को हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन से अलग करके एक पूरा एक्सप्रेशन बनाते हैं उसको बोलते हैं पॉलिनोमियल। ये क्या है हमारा एक एक्सप्रेशन है, समझ गए, ये तो आपको समझ आ गया। लेकिन इक्वेशन क्या होती है? इक्वेशन मतलब इक्वेशन वर्ड में आपका इक्वल साइन, इक्वल का वर्ड छुपा हुआ है ना, इक्वेशन इक्वेट करना, इक्वल लग रहा है ना थोड़ा सिमिलर। तो इक्वेशन का मतलब क्या होता है, जहां पर आपका left hand side equal to right hand side करके पूरा एक्सप्रेशन लिखा गया हो। फॉर एग्जाम्पल हमारा अगर लिखा है x plus 2 is equal to 0, तो ये आपकी इक्वेशन है। मतलब जब तक आपका यहाँ पे इक्वल का साइन नहीं ना आ जाता वो आपकी पॉलिनोमियल कहलाता है। लेकिन अगर इक्वल का साइन लिख के कुछ राइट हैंड साइड पर लिखा गया ना तो वो इक्वेशन है। मतलब ये है कि हमारा x plus 2 जो है 0 के बराबर है, 0 के इक्वल है। तो ये वाली फॉर्म हमारी इक्वेशन है। यह अगर मैं x plus 2 सिर्फ लिखती तो ये हमारा पॉलिनोमियल है। समझ गए पॉलिनोमियल और इक्वेशन में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। क्योंकि हम जब अभी क्वेश्चंस करेंगे आगे तो उसमें हमें इक्वेशन का यूज़ होगा, तो इसलिए आपको पॉलिनोमियल और इक्वेशन के बीच में डिफरेंस पता होना ज़रूरी है। अब आगे समझते हैं। ओके, सो अभी मैंने आपको जितनी भी एग्जाम्पल्स दी उसमें मैंने वेरिएबल एक ही यूज़ किया x का। लेकिन क्या पॉलिनोमियल में सिर्फ एक ही वेरिएबल यूज़ होता है? नहीं, पॉलिनोमियल में आपके मल्टीपल वेरिएबल्स यूज़ हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको एक इक्वेशन दूँ 7x plus 9xy, तो ये भी आपका एक पॉलिनोमियल है। लेकिन फ़र्क क्या है इसमें कि हमारे पास ये जो दूसरी टर्म है 9xy, इसमें दो वेरिएबल्स यूज़ किए गए। मतलब हम कह सकते हैं कि हमारी ये जो पॉलिनोमियल है इसमें दो वेरिएबल्स हैं। दो वेरिएबल्स मतलब x और y दो अलग अलग वेरिएबल्स हैं। अभी तक जो मैंने बताया उसमें सिर्फ एक ही वेरिएबल यूज़ किया गया था, लेकिन पॉलिनोमियल में एक से ज़्यादा वेरिएबल्स भी यूज़ हो सकते हैं। अनदर एग्जाम्पल लेते हैं हम जैसे आपका एक एग्जाम्पल हम ले लेते हैं, 7x plus 9xy square plus 2xyz। बताइए इसमें कितने वेरिएबल्स हैं? इसमें आपकी तीन वेरिएबल्स हैं। पूरी पॉलिनोमियल में तीन वेरिएबल्स हैं। कौन कौन से? एक है x, एक है y और एक है z। ठीक है, और अब मैं वापस पूछूं अगर, तो ये हमारी फर्स्ट टर्म है, इसमें x की पावर क्या है 1, इसमें x की पावर क्या है 1 और y की पावर क्या है 2, और यहाँ पे x की पावर भी 1 है, y की पावर भी 1 है, z की पावर भी 2 है। तो आपको पावर देखना तो आ गया है। ठीक है, इसमें मेरे को बताना था कि Polynomials जो होते हैं उसमें मल्टीपल वेरिएबल्स आपके हो सकते हैं। तो Polynomials में मैनी वेरिएबल्स भी हो सकते हैं, मल्टीपल वेरिएबल्स कह लो चाहे मैनी वेरिएबल्स कह लो। ठीक है, तो ये मल्टीपल वेरिएबल्स की बात आपको समझ आ गई कि Polynomials में सिर्फ एक ही वेरिएबल नहीं होता, बहुत वेरिएबल होते हैं। बट आपके सिलेबस में लेकिन सिर्फ वन वेरिएबल वाला ही टॉपिक हमारा है, तो हम वन वेरिएबल ही लेंगे। समझ गए? ओके। तो अब आपका आता है कि पॉलिनोमियल की क्लासिफिकेशन होती है। पॉलिनोमियल की हम करते हैं क्लासिफिकेशन। कैसे करते हैं क्लासिफिकेशन? दो तरह की होती है ब्रॉड। एक आपकी होती है on the basis of number of terms. Terms पता है ना, अभी मैंने बताया टर्म्स क्या होती हैं। हाँ, तो नंबर ऑफ टर्म्स के बेसिस पे एक पॉलिनोमियल की क्लासिफिकेशन होती है। एक आपकी होती है नंबर ऑफ डिग्री। सो हमारी पॉलिनोमियल की क्लासिफिकेशन ब्रॉडली हम अगर क्लासीफाई करें तो नंबर ऑफ टर्म्स के बेस पे होता है, और एक होता है आपकी number of degree. So number of terms की अगर मैं बात करूं तो ब्रॉडली हम इसको क्लासीफाई करते हैं तीन टाइप्स में। एक होता है आपका मोनोमियल, एक होता है आपका binomial, एक होता है आपका ट्राइनोमियल। नाम से थोड़ा सा पता चल रहा है, मोनो मतलब 1, बाई मतलब 2, ट्राई मतलब 3। मतलब वो Polynomials जिसमें सिर्फ एक ही टर्म है उसको हम बोलते हैं मोनोमियल। ठीक है, मतलब हमारी वन टर्म अगर है उसको हम बोलेंगे मोनोमियल। binomial क्या होता है जिसमें हमारी टू टर्म्स हैं, और ट्राइनोमियल्स क्या होता है जिसमें हमारी तीन टर्म्स हैं। तो ऐसी पॉलिनोमियल जिसमें वन टर्म है उसको मोनोमियल कहेंगे, टू टर्म्स हैं तो binomial, तीन टर्म्स हैं तो ट्राइनोमियल। अच्छा, अब ये जो आपकी मैंने एग्जांपल ली थी, बताइए ये हमारी कौन सी टाइप्स की पॉलिनोमियल है? अगर हम टर्म्स के बेसिस पे बोलें तो ये क्या है? ये आपकी binomial है। क्यों? क्योंकि दो टर्म्स है, एक और ये दो, तो दो टर्म्स में हो गई हमारी binomial. ठीक है, इसकी बात करूं तो ये हमारी है ट्राइनोमियल, 1 2 3। ठीक है, तीन टर्म्स को मिलाकर हमने एक एक्सप्रेशन बनाया, मतलब एक पॉलिनोमियल बनाया, तो उसको हम बोलेंगे ट्राइनोमियल। ठीक है, पॉलिनोमियल जो है ना, पॉलिनोमियल, पॉली मतलब मैनी, मैनी तो वन से ज़्यादा कितने भी हो सकते हैं ना। तो पॉलिनोमियल में ही अगर हम एक एक टर्म के बेसिस पर अगर उसका नाम देना चाहें तो हम बोल देते हैं मोनोमियल, binomial, ट्राइनोमियल हैं। ये सब पॉलिनोमियल ही है। पॉलिनोमियल में बस फ़र्क इतना कि पॉली का मतलब मैनी होता है, तो मैनी तो कितने भी हो सकते हैं।
तो समझ गए इसका कि टर्म्स के बेसिस पे हम कैसे इसको क्लासीफाई करते हैं। अब एक आता है आपका नंबर ऑफ डिग्री। डिग्री क्या होती है? वही जो हमने पावर या एक्सपोनेंट की बात की थी ना, उसी को हम बोलते हैं डिग्री, पावर और एक्सपोनेंट। लेकिन डिग्री का मतलब क्या होता है, डिग्री की डेफिनेशन क्या है? डिग्री होती है हाईएस्ट पावर ऑफ वेरिएबल, ठीक है। मतलब ये कि कोई पॉलिनोमियल अगर आपके पास है तो उस पॉलिनोमियल में वेरिएबल तो होगा, वो जो वेरिएबल की हाईएस्ट पावर होगी उसको हम बोलते हैं degree. For example 3x³ plus 2x plus x, ठीक है, ये एक मेरे पास पॉलिनोमियल है। अब इसमें जो आपका वेरिएबल x है इसकी हाईएस्ट पावर क्या है? यहाँ पे इसकी पावर है 3, इसकी पावर यहाँ पे 1 है, सॉरी इसको यहाँ पे 2 लिख लेते हैं, 2x square लेते हैं, तो इसकी पावर 2 हो गई और इसकी पावर 1 है। तो इन तीनों में से हाईएस्ट पावर क्या है? 3 है। तो ये जो आपका पॉलिनोमियल है इस पॉलिनोमियल की डिग्री आपकी हो जाएगी 3, ठीक है। एक और एग्जाम्पल अगर मैं लूँ आपकी 2x³ plus 3, ठीक, इस केस में आपका जो वेरिएबल है x, इसकी हाईएस्ट पावर क्या है? 3 है, तो इस केस में भी आपकी डिग्री क्या हो जाएगी? डिग्री आपकी हो जाएगी 3, ठीक है। तो मतलब ये कि डिग्री क्या होती है? Highest power of variable. तो डिग्री के बेसिस पे भी पॉलिनोमियल को हम क्लासीफाई करते हैं। एक होता है हमारा लीनियर पॉलिनोमियल, एक होता है हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, एक होता है हमारा क्यूबिक पॉलिनोमियल, ठीक। लीनियर पॉलिनोमियल क्या होता है? वो पॉलिनोमियल जिसमें हाईएस्ट पावर जो है 1 है वेरिएबल की, मतलब जिसकी डिग्री 1 है, डिग्री हमारी क्या है? 1 है, उसको हम बोलते हैं लीनियर। क्वाड्रेटिक क्या होता है? जिसमें आपकी डिग्री जो है वेरिएबल की वो है 2, और क्यूबिक क्या होता है? जिसमें आपकी डिग्री 3 है। एग्जाम्पल से इसको समझते हैं कि क्या मतलब है इसका लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक का। तो सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं लीनियर पॉलिनोमियल की, लीनियर की, ठीक है। तो लीनियर मैंने क्या बताया, जिसकी डिग्री आपकी क्या है? 1 है। तो अगर मैं एक एग्जाम्पल लेती हूँ 3x plus 2 is equal to 0, ठीक। तो इसका जो वेरिएबल है उसकी हाईएस्ट पावर क्या है? 1 है, तो ये आपका है लीनियर पॉलिनोमियल। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हमारे, फॉर एग्जाम्पल मैं ले रही हूँ सिर्फ 5x is equal to 0, तो इसमें भी <clears throat> degree आपकी 1 है, मतलब ये लीनियर पॉलिनोमियल है। अच्छा, इसमें टर्म्स कितनी है? 2 टर्म्स हैं, तो अगर टर्म के बेसिस पर इस पॉलिनोमियल का नाम देना हो तो क्या होगा? ये binomial, और ये आपकी हो जाएगी मोनोमियल, क्योंकि साथ के साथ उसको भी याद रखना। फॉर एग्जाम्पल लेते हैं x is equal to 0, सिर्फ इतना, तो ये भी क्या है आपका लीनियर, क्योंकि इसमें भी डिग्री हाईएस्ट पावर क्या है? 1 है, तो मतलब डिग्री क्या है इसकी? 1, तो लीनियर पॉलिनोमियल क्या हो गया, जिसकी डिग्री आपकी हो जाएगी 1, ठीक है। अब ये जो जितने भी लीनियर पॉलिनोमियल्स हैं ये तो किसी भी तरह के हो सकते हैं। लीनियर पॉलिनोमियल को एक्सप्रेस करने के लिए एक हमारे पास जनरल एक्सप्रेशन होता है जिसके बेसिस पर हम लीनियर पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक्सप्रेस कर सकते हैं। वो जनरल एक्सप्रेशन क्या होता है आपका? जनरल एक्सप्रेशन अगर मैं लिखना चाहूँ तो वो आपका होता है a x plus b is equal to 0। ठीक है, ये आपका लीनियर पॉलिनोमियल के लिए जनरल एक्सप्रेशन है। ठीक है, जिसमें कि हमारा वेरिएबल क्या है, x है, और x की पावर क्या है, 1 है। तो इसको देखकर ही हमें पता चल रहा है कि हमारा लीनियर पॉलिनोमियल है, क्योंकि इसमें जो आपका वेरिएबल है उसकी डिग्री क्या है, 1। ठीक, और a और b क्या है, आपके कॉन्स्टेंट्स हैं। ठीक है, और एक और चीज़ कि आपका जो a है ना वो 0 के इक्वल नहीं होना चाहिए, ये एक कंडीशन है। क्यों? क्योंकि अगर a आपका 0 हो जाएगा तो 0 को किसी के साथ भी मल्टीप्लाई करो तो आंसर क्या आता है, 0। तो ये जो पूरा एक्सप्रेशन है ये तो 0 बन जाएगा, सिर्फ क्या रह जाएगा, b। और अगर यही 0 बन जाएगा तो वेरिएबल तो रहेगा नहीं कोई, और वेरिएबल अगर रहेगा नहीं तो हम उसको लीनियर कैसे कहेंगे? लीनियर तो तभी होता है ना जब वेरिएबल हो और उसकी डिग्री क्या हो, 1 हो, मतलब उसकी पावर 1 हो, पॉलिनोमियल की डिग्री 1 होनी चाहिए। तो पावर 1 होने के लिए आपके पास वेरिएबल तो होना चाहिए, तो वेरिएबल तभी होगा अगर आपका a 0 के इक्वल नहीं हुआ। ठीक है, तो ये कंडीशन याद रखना। तो जनरल एक्सप्रेशन हो गया a x plus b is equal to 0। ठीक, अब एक और टर्म है, टर्म हमारी है कोफिशिएंट। कोफिशिएंट क्या होता है? कोफिशिएंट होता है आपका जो भी वेरिएबल है, वेरिएबल के साथ जो भी आपके कांस्टेंट लगा होता है उस कांस्टेंट को हम बोलते हैं कोफिशिएंट। इसको बोलेंगे हम कोफिशिएंट। ठीक, तो कोफिशिएंट इस केस में क्या है, ए है, क्योंकि वेरिएबल के साथ लगा हुआ है। समझ गए? कोफिशिएंट क्या होता है, जो भी वेरिएबल के साथ नंबर लगा होता है उसको हम बोलते हैं कोफिशिएंट। ठीक, तो ये तो हो गया लीनियर पॉलिनोमियल की बात। सेम वैसे अगर हम क्वाड्रेटिक की बात करें, क्वाड्रेटिक इक्वेशन या क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की बात करें तो एग्जाम्पल लेती हूँ इसकी, 3x² plus 2x plus 1 is equal to 0। ये एक एक्सप्रेशन है आपका। अब इसमें देखिए जो आपका वेरिएबल है उसकी पावर यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 है, तो हाईएस्ट क्या है, 2। हाईएस्ट 2 है तो मतलब हम कह सकते हैं कि ये जो आपका एक्सप्रेशन, ये जो पूरी इक्वेशन है, इस इक्वेशन की डिग्री क्या है, 2। क्वाड्रेटिक क्या होता है, जिसमें आपकी डिग्री होती है 2। ठीक है, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल हमारी है 3x² is equal to 0। ठीक, ये भी आपकी एक पॉलिनोमियल बन रहा है, मतलब ये पूरी इक्वेशन है आपकी, इक्वेशन की जो हाईएस्ट पावर है वो 2 है वेरिएबल की, तो हम कह सकते हैं कि ये जो आपका पूरा इक्वेशन है इसकी डिग्री क्या है, 2 है। तो ये भी आपका क्या बन गया, quadratic equation. टर्म्स के बेसिस पर बोलें तो ये आपकी मोनोमियल इक्वेशन है, ये आपकी ट्राइनोमियल इक्वेशन है। समझ गए? तो ये जो जितनी भी टर्म्स हैं हमारे, जितनी भी हमने एक्सप्रेशन लिखे, जितनी भी इक्वेशंस लिखी, इसका भी एक जनरल एक्सप्रेशन होगा जैसा आपका लीनियर का था। तो अगर हम इसमें भी जनरल बात करें, जनरल अगर एक्सप्रेशन लिखें तो वो आपका हो जाएगा ax² plus bx plus c is equal to 0।
ठीक है, देखकर पता चल रहा है कि ये आपका जो इक्वेशन है इसका जो वेरिएबल है x, उसकी हाईएस्ट पावर क्या है, 2 है। तो मतलब हमारा ये जो पूरा एक्सप्रेशन है इसकी डिग्री क्या होगी, 2 होगी। ठीक, और यहाँ पे भी वही कंडीशन कि a आपका 0 नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि a क्या है, a वो है जो आपकी हाईएस्ट पावर वाले वेरिएबल के साथ लगा हुआ कोफिशिएंट है। तो हाईएस्ट पावर वाली टर्म ही अगर आपकी पूरी 0 हो जाएगी तो वो आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं रह जाएगी, वो क्या बन जाएगी, वो लीनियर इक्वेशन बन जाएगी। सेम लीनियर के केस में भी यही था कि अगर आपका जो वेरिएबल आप बता, मतलब ये जो वेरिएबल x है यही टर्म आपकी पूरी रिप्रेजेंट कर रही है ना कि आपकी डिग्री क्या होगी, ये टर्म जो है ये एक्सप्रेस कर रही है, यही टर्म आपकी रिप्रेजेंट कर रही है कि आपका ये जो पूरा पॉलिनोमियल है इसकी डिग्री क्या है, है ना। तो अगर यही 0 हो जाएगा तो आपकी डिग्री 1 नहीं रहेगी, सेम इसी केस में आपकी डिग्री 2 नहीं रहेगी, इसलिए a आपका 0 नहीं होना चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखना। अच्छा, तो अब मैं यहाँ पे आपको पूछूं कि कोफिशिएंट क्या है, इस पूरी पॉलिनोमियल में कितने कोफिशिएंट्स हैं और कौन कौन से। तो कोफिशिएंट हमारे हैं, मैंने क्या बताया था, कोफिशिएंट होता है वेरिएबल के साथ लगा हुआ जो टर्म है, जो नंबर है। तो यहाँ पे दो कोफिशिएंट है, एक कोफिशिएंट आपका a है जो आपका x² के साथ लगा है, और एक कोफिशिएंट आपका b है जो कि x के साथ लगा है, वेरिएबल के साथ लगा हुआ, वेरिएबल के साथ लगा हुआ। ठीक है, तो यहाँ पे कितने कोफिशिएंट है, दो कोफिशिएंट, इस चीज़ को भी ध्यान रखना। तो इसी तरह से हम देखेंगे अब क्यूबिक का केस। ओके, अब अगर हम बात करें क्यूबिक की, तो क्यूबिक मैंने क्या बोला था, जिसमें कि आपके पॉलिनोमियल की डिग्री क्या होनी चाहिए, 3, मतलब हाईएस्ट पावर आपका वेरिएबल का क्या होना चाहिए, 3 होना चाहिए। तो इसमें भी अगर मैं एग्जांपल लेती हूँ, 4x³ plus 2x² plus 5x is equal to 0। ठीक है, तो यहाँ पर जितना भी वेरिएबल हमारा x है उसकी हाईएस्ट पावर क्या है, 3 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 1 है, तो हाईएस्ट पावर क्या है, 3। और हाईएस्ट पावर को हम क्या बोलते हैं, डिग्री। तो हम बोलेंगे कि ये जो पॉलिनोमियल है इसकी डिग्री क्या है, 3। तो 3 डिग्री वाले पॉलिनोमियल को हम क्या बोलते हैं, क्यूबिक पॉलिनोमियल। समझ गए? तो इसमें हमारी डिग्री है 3। डिग्री का मतलब ही हाईएस्ट पावर है, तो इसलिए ये हमारी होगी क्यूबिक। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, 4x³ plus 2 is equal to 0। ठीक है, यहाँ पर भी वेरिएबल एक ही टर्म में है, इस टर्म में है, उससे फर्क नहीं पड़ता। वेरिएबल है ना किसी पूरे पॉलिनोमियल में तो वेरिएबल है, सिर्फ चाहे एक ही टर्म में हो उससे फर्क नहीं पड़ेगा, एक वेरिएबल होना ज़रूरी है। और जो आपका वेरिएबल है उसकी हाईएस्ट पावर क्या है, 3 है, इसलिए डिग्री इसकी 3 है, इसलिए इस पॉलिनोमियल को हम भी क्या बोलेंगे, क्यूबिक पॉलिनोमियल। ठीक, टर्म्स के बेसिस में बोलूँ तो ये हमारा हो गया ट्राइनोमियल, ये हमारा हो गया binomial. ठीक है, तो क्यूबिक की जनरल इक्वेशन, जनरल एक्सप्रेशन बनाना हो अगर आपको, तो हम लिखेंगे general expression आपका आ जाएगा a x cube plus b x square plus c x plus d is equal to 0। ये आपका हो गया जनरल एक्सप्रेशन क्यूबिक के लिए। और यहाँ पर भी सेम वही चीज़ कि ए आपका 0 के इक्वल नहीं होना चाहिए, क्योंकि ए किसका कोफिशिएंट है, एक्स क्यूब का है, और एक्स क्यूब के कारण ही हमें पता चला कि हमारा ये जो पॉलिनोमियल है ये आपका क्यूबिक है। तो इसलिए इस टर्म को हम तो ज़ीरो होने नहीं देंगे, और ज़ीरो नहीं, कब नहीं होगा, अगर आपका ए ज़ीरो के इक्वल नहीं होगा तो, ठीक। तो यहाँ पर आपका हो गया क्यूबिक पॉलिनोमियल का जनरल एक्सप्रेशन। अच्छा, कोफिशिएंट की अगर बात करें, कोफिशिएंट कितने कोफिशिएंट हैं इसमें, 1 2 3। क्यों? क्योंकि तीन वेरिएबल्स है, वेरिएबल्स के साथ लगा हुआ जो टर्म होता है, जो नंबर होता है उसको बोलते हैं हम कोफिशिएंट। तो यहाँ पे x के साथ क्या लगा हुआ है, a, यहाँ पे b और एक ये c, तो मतलब हमारे हो गए तीन कोफिशिएंट्स, ठीक है। तो क्यूबिक भी समझ आ गया आपको। तो लीनियर, क्वाड्रेटिक, क्यूबिक, यही मेन आपके पॉलिनोमियल होते हैं on the basis of degree, और आपके चैप्टर में भी यही है। तो I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी। इसके जनरल एक्सप्रेशंस को याद करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आगे हमें जब क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे तो हमें जनरल एक्सप्रेशन पता होना चाहिए, ठीक है। अब एक आपका कॉन्सेप्ट आता है जीरोज ऑफ इक्वेशन या रूट्स ऑफ इक्वेशन या सॉल्यूशंस ऑफ इक्वेशन। क्या मतलब होता है ये सॉल्यूशन, जीरोज और रूट्स का? Zeroes, solutions, roots of equation, ये आपका नेक्स्ट टॉपिक है। क्या मतलब होता है जीरोस का? मतलब होता है वेरिएबल की ऐसी वैल्यू जिसपे कि आपका जो पूरा पॉलिनोमियल है वो ज़ीरो बन जाए। मतलब ये कि अगर मेरा पॉलिनोमियल है, देखिए पॉलिनोमियल को हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, p हो गया आपका पॉलिनोमियल और x क्या होता है जो आपका यहाँ पे वेरिएबल है, बताती हूँ। जैसे आपका है 3x + 2, ठीक, ये मेरे पास एक पॉलिनोमियल है, इस पॉलिनोमियल में वेरिएबल क्या है, x है, इसलिए p के साथ यहाँ पे हमने ब्रैकेट में लिखा x। तो ये जो चीज़ है ये रिप्रेजेंट करिए पॉलिनोमियल। तो अगर हमारे पास पॉलिनोमियल है एक 3x + 2, ठीक, तो जीरोस क्या होते हैं, x की ऐसी वैल्यू जिस पे आपका ये जो पूरा एक्सप्रेशन है, ये जो पूरा पॉलिनोमियल है, ये जीरो के इक्वल आ जाए, उसको बोलते हैं हम जीरोस, जीरोस ऑफ इक्वेशन, मतलब x की वो वैल्यूज। जीरोस भी कह सकते हैं, सॉल्यूशन भी कह सकते हैं और रूट्स भी कहते हैं, तीन तरह से उसको हम बोल सकते हैं, ठीक। तो अब इसको हम कैसे निकालते हैं, देखिए हमें चाहिए ना 3x + 2 किसके इक्वल चाहिए, जीरो के। तो इसको मैं लिख सकती हूँ ऐसे कि 3x + 2 हमारा जीरो कब होगा, x की वैल्यू निकालिए। तो हम अगर करेंगे 3x is equal to -2, x आपका आ जाएगा -2/3। मतलब अगर मैं x की वैल्यू इस इक्वेशन में -2/3 पुट करती हूँ तो मेरे ये जो पूरा इक्वेशन है ये जीरो के इक्वल आ जाएगा। चेक करते हैं इसको, ये हमारा पास 3 था इंटू 2/3, ये हम -2/3 ये जो वैल्यू थी x की हमने डाल दी, प्लस 2, ठीक। ये ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो मल्टीप्लाई हो रहा है तो उसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, ठीक है। ये 3 3 आपका कैंसिल हो जाएगा, तो क्या रह गया, -2 प्लस 2, -2 प्लस 2 क्या होता है, 0। तो मतलब हमारा जो पूरा ये जो इक्वेशन था ये 0 के इक्वल आ गया। किस वैल्यू पे आया, x की -2/3 वाली वैल्यू पर आया। तो मतलब इस एक्सप्रेशन के लिए हमारा 0 क्या है, -2/3। जीरोस या सॉल्यूशन क्या है, -2/3। अगर मैं रूट्स की बात करूँ, रूट्स क्या है, -2/3, मतलब x की वो वैल्यू जिस पर आपका एक्सप्रेशन 0 हो जाए, सिंपल, उसको हम बोलेंगे रूट्स ऑफ इक्वेशन या zeroes of equation, solutions of equation. समझ के इतनी सी बात कि रूट्स का क्या मतलब होता है। ओके, अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं वो भी आपको मैंने यहाँ पर बता ही दिया थोड़ा सा, कि आपको जो भी है उसको इक्वल 0 के इक्वल इक्वेट करो, उससे आपको x की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक। आपको पता है किसी भी पॉलिनोमियल को देखकर बता सकते हैं कि उसमें कितने जीरोस होंगे, सिर्फ उसकी डिग्री देखकर। कैसे करते हैं इसको डिस्कस। हमारा जीरोस और डिग्री के बीच में एक रिलेशन होता है। कैसा रिलेशन होता है? रिलेशन ये होता है कि हम किसी भी पॉलिनोमियल की डिग्री को देखकर बता सकते हैं कि वो पॉलिनोमियल की में कितने ज़ीरो आ सकेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं लीनियर की बात करूं, लीनियर पॉलिनोमियल अभी पढ़ा ना, जिसकी डिग्री क्या होती है, डिग्री होती है 1, ठीक है। तो अगर मैं एग्जाम्पल लेती हूँ 3x plus 2 जो भी हमने क्वेश्चन किया था, ठीक है, ये हमारा क्या है, px, मतलब पॉलिनोमियल है। तो इसकी डिग्री क्या है, 1 है। तो आपके पॉलिनोमियल की डिग्री अगर 1 है तो इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ सॉल्यूशंस या मैक्सिमम नंबर ऑफ जीरोस कितने पॉसिबल हैं, 1। मतलब x की एक ही ऐसी वैल्यू आएगी जिस पर आपका पूरा जो पॉलिनोमियल है वो 0 के इक्वल बन सकेगा। हमने जब सॉल्व किया था तो हमारा x की वैल्यू क्या आई थी, -2/3, एक ही वैल्यू आई थी जिस पर हमारा आंसर क्या आ रहा था, 0 आ रहा था। ये जो पूरा इक्वेशन था 0 आ रहा था। मतलब अगर डिग्री 1 है तो हम कह सकते हैं कि नंबर ऑफ जीरोस भी इसमें कितने बनेंगे, 1 बनेंगे। हम सिंपल ये कहेंगे कि लीनियर इक्वेशन में हमारे पास नंबर ऑफ जीरोस कितने होते हैं, 1, एक ही नंबर ऑफ जीरो होता है। मतलब x की एक ही वैल्यू पॉसिबल है जिस पर आपका पूरा पॉलिनोमियल 0 के इक्वल आता है। सेम वैसे अगर हम क्वाड्रेटिक की बात करें, क्वाड्रेटिक की डिग्री क्या होती है, 2। अगर मैं एग्जांपल लेती हूँ, px is equal to 2x square minus 2, ठीक, ये आपका एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और इसमें डिग्री क्या है, 2 है, हाईएस्ट पावर 2 है, ठीक है। तो नंबर ऑफ जीरोस पॉसिबल कितने हैं, 2, 2, ठीक है। नंबर ऑफ जीरोस कितने आ सकते हैं इसमें, 2, मतलब मैक्सिमम 2 ही आएंगे, 2 से ज़्यादा नहीं आ सकते। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि x की हमारे पास 3 वैल्यू बनेंगी जिसमें कि ये जो आपका पूरा इक्वेशन है ये 0 के इक्वल है, ऐसा नहीं होगा। मैक्सिमम कितने आ सकते हैं, 2 आ सकते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको सॉल्व करूँ, देखिए तो कैसे करेंगे इसको, 2x square minus 2 is equal to 0 लिखेंगे, क्योंकि हमें x की वैल्यू किस क्या चाहिए, ऐसी चाहिए जिस पर ये पूरा 0 के इक्वल आ जाए। तो 2x square आपका आ जाएगा 2 के इक्वल, ये आपका कैंसिल हो जाएगा, 2x square is equal to 2 by 2, ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा 1, मतलब एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपकी आ रही है 1, ठीक है। अगर स्क्वायर की वैल्यू 1 आ रही है तो हम कह सकते हैं एक्स की वैल्यू आपकी क्या होगी, +/-1। दो वैल्यूज पॉसिबल है, या तो +1 या -1, क्योंकि स्क्वायर एक्स स्क्वायर अगर 1 है तो चाहे मैं एक्स में एक्स की वैल्यू -1 डालूँ तब भी उसका स्क्वायर करके 1 आएगा, +1 डालूंगी तब भी स्क्वायर करके 1 आएगा। तो मतलब मेरी एक्स की क्या क्या वैल्यू आ रही है, एक वैल्यू आ रही है 1 और एक आ रही है -1। कितनी वैल्यू आई, दो वैल्यूज आई, मतलब नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, 2। और हमने क्या बोला कि क्वाड्रेटिक में अगर डिग्री, क्वाड्रेटिक में डिग्री 2 होती है हमें पता है, तो क्वाड्रेटिक में नंबर ऑफ जीरोस कितने आएंगे, 2 आएंगे, ठीक है। तो दो नंबर ऑफ जीरोस आ सकते हैं। अब ये नंबर ऑफ जीरोस आपके सेम भी आ सकते हैं, डिफरेंट भी आ सकते हैं। वो आपका नेक्स्ट एक चैप्टर है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, उसमें आप डिटेल में पढ़ेंगे कि आपके सॉल्यूशंस किस तरह से आते हैं। बट अभी मैं बस थोड़ा सा बता देती हूँ कि जैसे यहाँ पे हमारा 1 और -1 दो अलग अलग वैल्यूज आई ना, ऐसा भी हो सकता है किसी इक्वेशन में आपके पास दो सेम वैल्यू आए, मतलब 1 और 1 दो आए, ठीक है। तो वैल्यू तो दो आ रही है ना, नंबर ऑफ जीरोस तो 2 आ रहे हैं। अब वो 2 नंबर ऑफ जीरोस आपके डिस्टिंक्ट भी हो सकते हैं, इक्वल भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता चल गया कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्योंकि डिग्री 2 होती है तो नंबर ऑफ जीरोस कितने आएंगे, 2, ठीक। अब सेम वैसे हम क्यूबिक के लिए भी देखेंगे। क्यूबिक का क्या होता है कि हमारे डिग्री क्या होती है क्यूबिक में, 3, तो नंबर ऑफ जीरोस इसमें कितने आएंगे, नंबर ऑफ जीरोस आपके 3 आएंगे, मतलब एटमोस्ट आपके 3 जीरोस आ सकते हैं, 3 से ज़्यादा नहीं आएंगे, ठीक है। करते हैं कि एग्जाम्पल की हेल्प से इसको वेरीफाई। हमारे पास एक इक्वेशन है x³ minus 4x, ठीक, इसको हमने सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, x³ minus 4x is equal to 0 लेंगे। इधर से हम x common ले सकते हैं, x square minus 4 equal to 0। अब अगर आपके पास ऐसी टर्म आ गई तो क्या हो सकता है, या तो आपका x 0 होगा या ये चीज़ पूरी 0 होगी, तभी आंसर 0 आ रहा है क्योंकि दोनों के बीच में मल्टीप्लिकेशन है। तो हम लिख सकते हैं कि एक हमारा x equal to 0 है और दूसरा हमारा आ जाएगा x square minus 4 is equal to 0। इसको हम फर्दर सॉल्व करेंगे, x square is equal to 4 आ गया, स्क्वायर अगर 4 है तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, +/- 2, ठीक है। तो मतलब हमारी x की यहाँ से कितनी वैल्यू निकल रही है, 2। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि x की हमारे पास वैल्यू है एक -2 और एक 2, दो वैल्यूज़ यहाँ से आई और एक वैल्यू ये थी, तो मतलब टोटल कितनी वैल्यू निकल रही है, 3, एक 0, एक -2 और एक 2। तो यहाँ पे हमारी x की 3 वैल्यूज आई। वही मैंने बोला कि अगर डिग्री 3 है तो हमारे पास नंबर ऑफ जीरोस कितने आ सकते हैं, एटमोस्ट 3, मतलब मैक्सिमम 3 आएंगे, 3 से ज़्यादा नहीं आएंगे, 3 से कम आ सकते हैं, ठीक। तो ये बात आपको याद रखनी है कि नंबर ऑफ जीरोस और डिग्री का क्या आपस में रिलेशन है।
ठीक है, तो I hope आपको इतना समझ आ गया होगा अच्छे से पॉलिनोमियल के बारे में। Polynomials की हमने टाइप्स पढ़ी, ऑन the basis of आपके टर्म्स के बेसिस पर पढ़ी हमने, एक तो मोनोमियल, binomial, ट्राइनोमियल और बेसिस ऑफ डिग्री पे। एक हमारा था उसमें लीनियर, फिर क्वाड्रेटिक और फिर क्यूबिक। ठीक है, डिग्री के बारे में आपने पूरा समझ लिया कि डिग्री का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट पावर जो होती है उसको हम बोलते हैं डिग्री। ठीक, अब आपके एनसीईआरटी में एक टॉपिक है geometrical meaning of zeroes of the polynomial. मतलब कि जितना हमने अभी zeroes of polynomial के बारे में समझा उसका एक ज्योमेट्रिकल मीनिंग भी है। जैसे अभी हमने बोला कि linear इक्वेशन की बात कर रहे हैं, उसमें आपका डिग्री 1 है तो नंबर ऑफ जीरोस कितने आ सकते हैं, 1। ठीक है, सेम वैसे क्वाड्रेटिक के लिए मैंने बोला कि नंबर ऑफ जीरोस कितने आ सकते हैं, 2, और क्यूबिक के लिए 3। तो वही चीज़ अगर हम ग्राफ में प्लॉट करके किसी इक्वेशन को सॉल्व करें, वही चीज़ हम ग्राफिकली भी इसको देख सकते हैं, मतलब ज्योमेट्रिकल मीनिंग भी है इसका, हम ग्राफिकली इसको चेक कर सकते हैं। तो समझते हैं इसको भी एग्जाम्पल की हेल्प से। अगर हम बात करें लीनियर की, तो लीनियर के लिए अभी मैंने आपको बताया क्योंकि इसकी डिग्री 1 है तो maximum number of zeroes of इस लीनियर पॉलिनोमियल कितने आएंगे, 1, मतलब 1 ही इसका नंबर ऑफ जीरोज होंगे। एक्स की वो वैल्यू जिस पर आपका लीनियर इक्वेशन 0 के इक्वल आ जाए वो कितनी वैल्यूज एग्जिस्ट करती हैं, वन वैल्यू एग्जिस्ट करती है एक्स की। तो इसको हम ग्राफिकली अगर देखें तो अगर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, पी एक्स हमारे पास है 2x + 3, ठीक है, ये एक हमारे पास इक्वेशन है पॉलिनोमियल की, लीनियर की। ठीक है, अब हमने क्लास 9th में पढ़ा था कि जब भी कभी ऐसा कुछ लीनियर इक्वेशन आ जाए आपकी y is equal to a x plus b की फॉर्म में, तो उसका जो ग्राफ है हमेशा क्या बनता है, स्ट्रेट लाइन बनती है। ठीक है, तो इसको भी हम चेक करेंगे। अब हमारे पास 2x + 3 है, तो आप प्लॉट करने के लिए आपको पता है कि पॉइंट्स की हम वैल्यू कैसे लेते हैं, हम लेते हैं x और y, ये हमारा पूरा y होता है। px जो है ना इसको हम y करके भी लिख सकते हैं, मतलब इसको ऐसे मैं लिख के बताती हूँ, y is equal to 2x + 3। ठीक, अब हमारे पास x और y हमें कोई 2-3 नंबर लेने होते हैं, x की हम कुछ वैल्यूज़ लेंगे। x की वैल्यू अगर मैं लेती हूँ 0, ठीक, तो मेरा y क्या आएगा, 3 आ जाएगा। x की वैल्यू अगर लेती हूँ मैं 1, तो y मेरा क्या आएगा, 5 आ जाएगा। ठीक है, 2 + 3 हो गया आपका 5। अगर मैं x की वैल्यू लेती हूँ -1, तो ये आपका आंसर क्या आ जाएगा, 1, y आपका आ जाएगा 1। ठीक है, इसको अगर मैं ग्राफ पे प्लॉट करूँ तो देखते हैं इसको कैसे ये दिखेगा। ओके, सो ये मैंने बना दिया ग्राफ, इसको प्लॉट करते हैं। x की वैल्यू जब 0 थी तो y हमारा था 3, तो ये हमारा आ गया 3। ठीक, x की वैल्यू जब 1 थी तो y हमारा था 5, तो ये यहाँ कहीं आएगा। x की वैल्यू जब -1 है तो y हमारा है 1, ये आपका आ गया यहाँ पर। ठीक है, जब इसको हम ज्वाइन करेंगे तो हमारी लाइन कुछ ऐसी बनेगी। तो ये आपकी बन रही है स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अब देखिए हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें ज़ीरोस कितने बन रहे हैं। हमें देखना है कि ये जो लाइन आपकी बन रही है, ये जो ग्राफ आपका जो बन रहा है, ये एक्स एक्सिस को कितने बार कट कर रहा है। ये एक्स एक्सिस को यहाँ पर वन टाइम कट कर रहा है, एक बार कट कर रहा है, इसीलिए हम बोलेंगे कि ये आपके जो इक्वेशन है इसमें नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, 1, ठीक है। तो नंबर ऑफ जीरोस कैसे हमें पता चलता है, एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है उसको देखना होता है, ठीक है। एक्स एक्सिस पर कितनी बार आपका जो लाइन है ये आप कट कर रहा है, इससे हमें पता चलता है कि इसमें इक्वेशन जो है आपकी, इस इक्वेशन के कितने नंबर ऑफ जीरोस होंगे। तो यहाँ पे हमें देखकर पता चल रहा है कि हमारी लाइन जो है एक बार ही कट कर रही है, तो इसलिए यहाँ पे हम बोलेंगे कि इसमें नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, 1। और अब ये जो कट कर रहा है इसकी अगर हमें वैल्यू फाइंड करनी है तो हम वो भी फाइंड कर सकते हैं। यहाँ पर हम अगर इसको ग्राफ में अगर आप इसको देखेंगे तो इसको देखकर आपको पता चल जाएगा कि x की वैल्यू आपकी -1 से -2 के बीच में कहीं लाई कर रही है और आपका y इसमें 0 है, ठीक है। तो इससे आप ग्राफिकली आप वैल्यू भी निकाल सकते हैं x की, ठीक। अब हम देखते हैं कि क्वाड्रेटिक में कैसे होता है। ओके, सो क्वाड्रेटिक का मैंने बताया था कि क्योंकि उसकी डिग्री 2 है तो नंबर ऑफ जीरोस कितने पॉसिबल हैं, 2। क्वाड्रेटिक में कितने नंबर ऑफ पॉसिबल जीरोस हैं, 2। मतलब एटमोस्ट हमारे पास 2 जीरोस ही आएंगे, 2 से ज़्यादा नहीं आ सकते। मतलब 2 वैल्यूज आएंगी x की, 2 से ज़्यादा नहीं आएंगी, ठीक है। तो 2 से ज़्यादा नहीं आएंगी मतलब कि इसमें कितनी वैल्यूज एग्जिस्ट कर सकती हैं, 0, मतलब जिसको हम नील कहेंगे, 1 और 2। या तो हमारे इक्वेशन में कोई भी आंसर नहीं आएगा, ठीक है, x की ऐसी कोई वैल्यू एग्जिस्ट करती ही नहीं होगी कि आपकी इक्वेशन आपकी 0 हो जाए, तो उस केस में हम बोलेंगे कि नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, नील। अगर 1 वैल्यू होगी तो हम बोलेंगे कि नंबर ऑफ जीरोस कितने पॉसिबल हैं, 1, और अगर 2 होगी तो हम बोलेंगे 2। 2 से ज़्यादा नहीं हो सकती क्योंकि आपकी इक्वेशन जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ठीक है। तीनों केसेस को हम एक एक बार देखते हैं ग्राफिकली कि कैसे ये दिखता है। तो सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं 2 जीरोस की। Let suppose हमारे पास एक इक्वेशन है px is equal to x raise to power 2 minus 4, ठीक। इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ y is equal to x raise to power 2 minus 4। तो सेम वैसे x और y की हमें वैल्यूज़ लेनी है कुछ और फिर उसको ग्राफ पे प्लॉट करना है। तीन वैल्यूज़ ले लेते हैं। x की वैल्यू अगर मैं -2 लूँ तो हमारा y आ जाएगा 0, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर है। x की वैल्यू अगर मैं 0 लेती हूँ तो y मेरा आ जाएगा -4, और x की वैल्यू अगर मैं 2 लेती हूँ तब भी मेरा y क्या आएगा, 0। तो यहाँ पे तो वैसे भी देखकर भी पता चल रहा है कि मेरी x की दो वैल्यूज़ पर y मेरा 0 आ रहा है, पर इसको ग्राफ में भी प्लॉट करके एक बार देख लेते हैं।
ओके, तो करते हैं इसको ग्राफ पे प्लॉट। x की वैल्यू जब मेरी -2 थी तो मेरा y था 0, मतलब एक पॉइंट ये आ गया। x की वैल्यू जब मेरी 0 थी तो y मेरा था -4 ये, और x की वैल्यू जब मेरी 2 थी तो y मेरा था 0, तो ये ठीक है। इसको जब मैं ड्रॉ करूँगी तो ये कुछ ऐसे से बनेगा, ठीक है। ये जो बन रहा है, अब इसमें देखिए x axis को ये जो ग्राफ हमारा बना है कितनी बार कट कर रहा है, x axis को 2 बार कट कर रहा है। इसका मतलब इस इक्वेशन पर हमारी quadratic equation की कितनी नंबर ऑफ जीरोस पॉसिबल हैं, 2, ठीक है। तो इससे हमें पता चल रहा है कि 2 वैल्यूज हमारी पॉसिबल है क्योंकि ये ग्राफ जो है 2 बार कट कर रहा है। और ये इसकी जो शेप देखिए, ये जो ऐसे यू शेप होती है इसको हम बोलते हैं पैराबोला, ठीक है। ये जो यू शेप होती है इसको हम बोलते हैं पैराबोला, ठीक। ये यू शेप ऐसे भी हो सकती है, इन्वर्टेड भी हो सकती है, मतलब ऐसे भी रहेगी, ऐसे भी हो सकती है। ऐसे कब होती है, अपवर्ड की टाइप्स में, जब हमारा ए की वैल्यू 0 से बड़ी होती है। अब ए क्या होता है, मैंने आपको बताया था अभी जनरल इक्वेशन क्वाड्रेटिक की क्या थी, a x square plus b x plus c is equal to 0, ये आपकी जनरल इक्वेशन थी। तो इसमें ए क्या है, एक्स स्क्वायर के साथ का जो कोफिशिएंट है, तो एक्स स्क्वायर के साथ का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या है, 1। 1 क्या होता है, 0 से बड़ा होता है। तो वही मैंने बोला कि अगर ए आपका 0 से बड़ा है तब आपका पैराबोला जो बनेगा, मतलब जो ग्राफ बनेगा क्वाड्रेटिक का, वो इस तरह से बनेगा, ठीक है। और अगर ए की वैल्यू 0 से छोटी होती है, नेगेटिव होती है, तो उस केस में आपका इन्वर्टेड यू शेप में ग्राफ बनेगा, पैराबोला आपका ऐसा बनेगा, ठीक। ये चीज़ हो गई। तो यहाँ पर हमें पता चल गया कि हमारा quadratic इक्वेशन ये वाले जो x square minus 4 थी, इसमें x की दो वैल्यूज एग्जिस्ट करती हैं जिस पर आपका y जो है 0 आएगा। कौन कौन सी दो वैल्यूज हैं, एक हमारी 2 है, एक हमारी -2 है। यहाँ से हमें देख के भी पता चल गया। अब हम केस लेते हैं जिसमें हमारे पास 1 वैल्यू है 0 की। इसको मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, हमारे पास नंबर ऑफ जीरोज इसमें कितने आए थे, 2, ठीक। अब हम देखते हैं नंबर ऑफ जीरोज जिसमें आएंगे हमारे 1, ठीक। होगी वो भी quadratic इक्वेशन, लेकिन नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे उसमें, 1 होंगे। तो ले लेते हैं p x is equal to x square, ठीक। तो मैं इसको ऐसे लिख सकती हूँ y is equal to x square. अब इसमें भी वही करेंगे, x और y लेंगे कुछ वैल्यूज और उसको ग्राफ पे प्लॉट करेंगे। 3 वैल्यूज ले लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर मैं x की वैल्यू को 0 लेती हूँ तो y मेरा क्या आएगा, 0 आएगा। x की वैल्यू को अगर 1 लेती हूँ तो y मेरा आएगा 1। x को अगर मैं 2 लेती हूँ तो y मेरा क्या आएगा, 4, ठीक है। अब इसको भी प्लॉट करते हैं। ओके, तो सबसे पहले जब हमारा x 0 था तो y भी हमारा 0 था, ठीक है। सेकंड x जब 1 था y हमारा 1 था, और x जब 2 था y हमारा 4 था।
ठीक है, तो इसको जब ये एक्सटेंड कर दूँ तो ये कुछ ऐसे जा रहा है और फिर उसके बाद यहाँ से ऊपर जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमें देखकर क्या पता चल रहा है कि एक्स एक्सिस को ये जो ग्राफ है कितनी बार कट कर रहा है, सिर्फ एक बार, कहाँ पर, 0 0 पर, इस पॉइंट पर। ठीक है, तो यहाँ पे भी हमारा जो quadratic इक्वेशन है इसमें हमारा ग्राफ बन रहा है पैराबोला, लेकिन कट कितनी बार कर रहा है, एक, मतलब नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं इसमें, 1। मतलब हम कह सकते हैं कि x की वो वैल्यू जिस पर आपका px जो है वो 0 आ जाए, कितनी ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती है, 1 वैल्यू एग्जिस्ट करती है, कौन सी, 0। ठीक है, 0 के अलावा आप कुछ भी वैल्यू पुट करोगे तो आपका आंसर कभी भी 0 नहीं आएगा। ठीक, तो ये आपकी quadratic इक्वेशन की सेकेंड एग्जाम्पल होगी जिसमें आपके नंबर ऑफ जीरोस क्या है, 1 है। अब एक देखते हैं जिसमें नंबर ऑफ जीरोस 0 है, मतलब कोई नील है, कोई भी जीरो ऐसा, कोई भी एक्स की ऐसी वैल्यू एग्जिस्ट करती ही नहीं होगी जिस पे आपका आंसर जो है, जो आपका इक्वेशन है वो पूरा 0 हो जाए। उसका भी एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। अब हम देखेंगे जिसमें नंबर ऑफ जीरोस हमारे कितने आ रहे हैं, नील, कोई भी नंबर ऑफ जीरोस आएगा ही नहीं। तो उसके एग्जाम्पल लेते हैं। इक्वेशन हम ले लेते हैं हमारी p x is equal to x square minus 4, x square plus 4, sorry, p x is equal to x square plus 4। ठीक है, इस पर भी वही करेंगे। इसको पहले तो मैं लिख लेती हूँ y is equal to x square plus 4। X और y की हम कुछ वैल्यूज़ लेंगे। ठीक है, x की वैल्यू अगर मैं 0 लेती हूँ तो मेरा y आ जाता है 4। x की वैल्यू अगर मैं -1 लेती हूँ तो y मेरा आ जाएगा 5। x की वैल्यू अगर मैं 1 लेती हूँ तब मेरा y आ जाएगा 5। ठीक है, तीन वैल्यूज हमने ले ली, इसको भी प्लॉट करके देखते हैं। ओके, तो इसको हम प्लॉट करके चेक करते हैं। x की वैल्यू जब 0 थी y हमारा था 4, x की वैल्यू जब -1 थी y था 5, तो यहाँ पर आएगा, और x की वैल्यू जब 1 थी तब y था 5। ठीक है, तो इसको हम जब ज्वाइन करेंगे तो हमारा बनेगा ऐसे, बनना तो पैराबोला ही है। ठीक, अब इसमें देखिए ये जो आपका पैराबोला बन रहा है, ये जो ग्राफ बन रहा है, ये जीरो, ये एक्स एक्सिस को कहीं भी नहीं कट कर रहा, तो इससे हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, 0, मतलब नील, कोई भी नंबर ऑफ जीरो एग्जिस्ट नहीं करता। मतलब एक्स की ऐसी कोई भी वैल्यू एग्जिस्ट नहीं करती जिसमें x² plus 4 आपका 0 के इक्वल आ जाएगा। और वैसे भी अंडरस्टूड है, हम एक्स की वैल्यू कुछ भी डालेंगे, ये +4 के कारण आंसर तो हमेशा 4 या 4 से ज़्यादा ही आने वाला है।
है ना, 4 से कम तो आ ही नहीं सकता। x की वैल्यू अगर आप नेगेटिव भी डालोगे तब भी नहीं आएगा क्योंकि स्क्वायर है तो वो पॉजिटिव ही आ जाएगा। 0 डालोगे तब भी नहीं आएगा, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चला, हमें ये पता चला कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मैक्सिमम हमारे पास 2 आंसर्स पॉसिबल है, 2 नंबर्स ऑफ रूट्स, जीरोस या सॉल्यूशन कह लो पॉसिबल हैं। 2 से ज़्यादा वैल्यूज नहीं आ सकती, 2 से कम आ सकती हैं, ठीक है। तो कभी भी अगर स्टेटमेंट दिया होगा कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन में एग्जैक्टली 2 वैल्यूज आती हैं तो वो कंप्लीटली ट्रू नहीं होगा, क्योंकि हमेशा 2 नहीं आती, 2 से कम आती है। एटमोस्ट वर्ड बिल्कुल प्रॉपर है, बिल्कुल करेक्ट है उसके लिए, ठीक है, कि जब भी कभी लिखा होगा कि एटमोस्ट 2 आती है, हाँ बिल्कुल सही, क्योंकि क्वाड्रेटिक में 2 से ज़्यादा कभी वैल्यूज आ ही नहीं सकती। सेम वैसे हम क्यूबिक का भी देखते हैं, तो क्यूबिक को भी समझ लेते हैं एक बार कि उसमें कैसे होता है। अगर हम बात करें क्यूबिक इक्वेशन की, क्योंकि मैंने बताया कि क्यूबिक के केस में हमारे पास डिग्री क्या होती है, 3 होती है, डिग्री हमारी होती है 3। तो नंबर ऑफ जीरोस कितने होंगे, नंबर ऑफ जीरोस भी एटमोस्ट कितने होंगे, 3। 3 से ज़्यादा वैल्यूज तो आ ही नहीं सकती उसमें भी, ठीक है। लेकिन कौन कौन से 3, इसके केस में देखिए 3 तरह के कौन से होते हैं। एक होता है आपका 1, 2 और 3, मतलब नंबर ऑफ जीरोस यहाँ तो 1 होंगे, यहाँ 2 होंगे, यहाँ 3 होंगे। 3 से ज़्यादा हो नहीं सकते और 0 हो नहीं सकता, ठीक। ये चीज़ ध्यान रखना, क्योंकि क्वाड्रेटिक के केस में 0 पॉसिबल था ना, नील वैल्यू आ रही थी, यहाँ पर ऐसे नहीं, एक ना एक आंसर तो आएगा एक्स का। तो तीनों केसेस को एक बार वापस देख लेते हैं, जैसे हमने क्वाड्रेटिक में देखा था वैसे हम क्यूबिक का भी देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नंबर ऑफ जीरोस जब हमारे 3 होंगे, ठीक है, उस केस की एग्जांपल लेते हैं। अगर हमारा नंबर ऑफ जीरोस 3 होंगे तब हमारा ग्राफ कैसा बनेगा और कौन कौन सी वैल्यूज आएंगी। एग्जाम्पल ले लेते हैं हमारा p x is equal to x cube minus 4x, ठीक। एक्स और वाई की हम वैल्यू ले लेते हैं, एक्स और वाई की। अच्छा, एक्स की वैल्यू अगर मैं -1 लेती हूँ तो मेरा y क्या आएगा, +3 आएगा, ठीक है, क्योंकि -1 यहाँ पे डालेंगे तो -4 हो जाएगा और यहाँ पर +1 आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा +3। अगर मैं x की वैल्यू 0 लेती हूँ तो y मेरा 0 आ जाएगा। x की वैल्यू अगर मैं 1 लेती हूँ तो y मेरा आ जाएगा -3, ठीक है। और एक और एग्जाम्पल, एक और वैल्यू ले लेते हैं। अगर मैं x को 2 लेती हूँ तो मेरा y आ जाता है 0, ठीक। अब इसका हम ग्राफ प्लॉट करके देखते हैं कि कैसे बनता है ये। ओके, ग्राफ हमारा बन गया, हम इसको प्लॉट करते हैं। सबसे पहले जब हमारा x -1 था तो y हमारा था 3, तो ये यहाँ कहीं आएगा। x जब 0 है तो y 0 है, ठीक है, यहाँ पर आ गया। x जब 1 था तो y हमारा था -3 यहाँ पर, ठीक। x जब 2 था तो y हमारा था 0, मतलब ये यहाँ पर ही रहेगा। तो इसको अगर मैं प्लॉट करूँ, इसको मैं अगर ज्वाइन करूँ तो ये कुछ ऐसे फिर ऐसे करके जाएगा, ठीक है। इसमें हम ना एक वैल्यू और ले लेते हैं ताकि हमें अच्छे से समझ आ जाए कि ये ग्राफ जा कहाँ रहा है। एक वैल्यू ले लेते हैं x की हम -2, तो जब हम -2 लेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 0, ठीक है, ये सही है। इसमें हमें देखकर भी पता चल रहा है हमारे पास 3 वैल्यूज आ रही हैं x की जिस पर y हमारा 0 है। तो इसको भी प्लॉट कर लेते हैं। X हमारा -2 था तो y हमारा था 0, तो एक पॉइंट तो आ गया ये। इसको अगर मैं ज्वाइन करूँगी तो ये ऐसे करके इधर करके ज्वाइन होगा, ठीक है। तो अगर इसको मैं देखूँ तो ये कितनी बार कट कर रहा है एक्स एक्सिस को, 3 बार कट कर रहा है। और यहाँ पर भी हमें वैल्यूज से पता चल रहा है कि 3 ऐसी वैल्यूज हैं जिस पे हमारा ये जो ग्राफ है, जिस पर हमारा जो ये इक्वेशन है ये 0 के इक्वल आ जाएगा, ठीक। तो नंबर ऑफ जीरोस कितने आए इसमें, 3 आए, ठीक है। तो आप ग्राफिकली भी देखकर हमें बता सकते हैं कि इस केस में हमारे पास नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं, 3, ठीक। तो वैसे हम नंबर ऑफ जीरोस जब 2 होंगे उसका केस भी देख लेते हैं एक बार। जब नंबर ऑफ जीरोस हमारे cubic equations में 2 होंगे, 2 नंबर ऑफ जीरोस होंगे, तब क्या होगा। एग्जाम्पल लेते हैं, इसमें भी हमारे पास px है x cube minus x square, ठीक है, डिग्री इसमें 3 है, मतलब हाईएस्ट पावर 3 है, तो ये cubic equation है, ठीक। तो इसको अगर हम करें x और y values कुछ लेंगे और फिर प्लॉट करके देखेंगे कि क्या ये 2 बार कट कर रहा है कि या ज़्यादा बार कट कर रहा है, ठीक है। x की वैल्यू जब मैं -2 लेती हूँ तो उस केस में मेरा आंसर आ रहा है -4, ठीक। x की वैल्यू अगर मैं 2 लेती हूँ तो वहाँ पे मेरा आ रहा है 4। x की वैल्यू अगर मैं 1 लेती हूँ तो यहाँ पर हमारा आंसर आ रहा है 0। x की वैल्यू अगर मैं 0 लेती हूँ तो हमारा आ रहा है 0, ठीक। तो इसको हम प्लॉट करके देखते हैं। ओके, सो इसको प्लॉट करते हैं। x जब हमारा -2 था तो y हमारा था -4, तो ये यहाँ कहीं आएगा। x जब 2 था तो y हमारा था 4 यहाँ। x जब 1 था y हमारा था 0, ओके। x जब 0 था तो y हमारा था 0, ठीक। तो इसको अगर हम ज्वाइन करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। तो ये देखकर हमें पता चल रहा है कि हमारे पास ये एक्स एक्सिस को कितनी बार कट कर रहा है, 2 बार कट कर रहा है, यहाँ पर और यहाँ पर। तो मतलब नंबर ऑफ जीरोस कितने हैं इसके, 2। इससे ज़्यादा ये कट नहीं करेगा क्योंकि यहाँ से वापस ऊपर को नहीं जाएगा, ठीक है। ये ऐसे एक ही बार करके ऐसे कर्व हो गया, एक बार इंक्रीज हुआ फिर ऐसे करके ऊपर, ठीक है। तो नंबर ऑफ जीरोस कितने आए इसमें, 2, मतलब 2 बार ये कट कर रहे हैं। तो I hope आपको समझ आ रहा है अच्छे से कि कैसे हम नंबर ऑफ जीरोस ग्राफिकली देख सकते हैं कि कितने कितने जीरोस पॉसिबल हैं, ठीक। अब नेक्स्ट केस लेते हैं जब हमारा नंबर ऑफ जीरोस 1 आएंगे।
एक ही नंबर ऑफ जीरोज आएगा। ठीक है, तो उसके एग्जाम्पल भी ले लेते हैं। Let suppose हमारे पास px है x cube के इक्वल। ठीक, इसमें भी हम x और y की वैल्यूज़ कुछ लेंगे और उसको प्लॉट करके देखते हैं। x को जब y 0 लेती हूँ तो y मेरा 0 आता है, x को 1 लूँगी तो y मेरा 1 आएगा, x को 2 लूँगी तो y मेरा 8 आएगा। ठीक, इसको प्लॉट करके देखते हैं। ओके, सो इसमें हम चेक करते हैं, x जब 0 था तो y हमारा 0 था, x जब 1 था y 1 था, x 2 था तो y हमारा 8 था यहाँ। ठीक है, तो इसको अगर हम ज्वाइन करेंगे तो ये आपका ऐसे। ठीक, तो ये कितनी बार कट कर रहा है x axis को, एक बार कट कर रहा है, मतलब नंबर ऑफ जीरोस कितने पॉसिबल है इसमें, 1। तो इससे हमें क्या पता चला कि क्यूबिक इक्वेशन क्योंकि उसमें डिग्री 3 होती है तो एटमोस्ट 3 वैल्यूज हमारी आ सकती है, मतलब 3 नंबर ऑफ जीरोस आ सकते हैं, 3 से ज़्यादा नहीं आ सकते, 3 से कम आ सकते हैं, वो हमने देख लिया ग्राफिकली। सेम वैसे क्वाड्रेटिक के केस में एटमोस्ट 2 आ सकते हैं, 2 से ज़्यादा नहीं आएंगे, 2 से कम आ सकते हैं। मतलब ये कि अगर हमें कोई ग्राफ दिया होगा तो ग्राफ को देखकर हम ये बता सकते हैं कि इस ग्राफ में मतलब इस इक्वेशन में नंबर ऑफ जीरोस कितने आ रहे हैं। तो ये हमने देख लिया कि ग्राफिकली हम ज्योमेट्रिकली ग्राफिकली हम कैसे देख सकते हैं कि नंबर ऑफ जीरोस कितने पॉसिबल है। तो इन जनरल अगर मैं बोलूँ कि अगर हमारे पास कोई गिवन पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री n है, n degree है, तो नंबर ऑफ जीरोस कितने उसमें एटमोस्ट होंगे n। ठीक है, जितनी डिग्री एटमोस्ट उतने नंबर ऑफ जीरोस पॉसिबल है, उससे ज़्यादा नहीं आएंगे। ठीक है, सेकेंड थिंग ये कि अगर आपके पास डिग्री जो है वो ऑड है तो उस केस में आपके पास कभी भी नील ज़ीरो नहीं पॉसिबल। मतलब कि अगर हमारे पास जैसे क्यूबिक का केस ले लीजिए, क्यूबिक में डिग्री क्या है, 3 है, 3 हमारा ऑड होता है, तो नंबर ऑफ जीरोस हमारे कभी भी ज़ीरो नील पॉसिबल नहीं है। नील ज़ीरो मतलब ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कोई ज़ीरो एग्जिस्ट ही ना करे, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन हो सकता है, नील नहीं होगा। ठीक है, तो ये चीज़ भी हमें इससे पता चल गई। तो ये था हमारा geometrical meaning of zeroes of the polynomial. और इसी के साथ हमारा आज का इंट्रोडक्शन लेक्चर कंप्लीट होता है, जिसमें हमने पॉलिनोमियल से रिलेटेड सभी टर्म्स को समझा अच्छे से, और साथ ही हमने देखा कि ये नंबर ऑफ जीरोस हम कैसे ग्राफिकली चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे एग्जाम्पल और एक्सरसाइज 2.1 के क्वेश्चंस को। तो अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना, और इसकी PDF के लिए टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लेना, क्योंकि ये जितना भी मैंने समझाया इस सब की PDF आपको वहाँ पे मिल जाएगी। ठीक है, तो अगर आपको आज का ये सेशन यूज़फुल लगा तो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करना and do subscribe my YouTube channel. Thank you so much.